तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो एक ज़रूरी सूचना पहले यह है कि अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है sociology classes by Rajput sir, तो आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं neera Desai, जो कि फेमिनिस्ट थिंकर हैं, भारतीय विचारक हैं, महिला विचारक हैं और नारीवादी विचारकों में जो है इनसे प्रश्न ugcnet और आरपीएससी के तो सिलेबस में ही है और अदर एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं कुछ इनके बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट। तो इनका जो जन्म है वह 1925 में हुआ था और मृत्यु 2009 में हुई थी। या पहले इनका जो है पीरियड या समयकाल रहा है। तो भारत में महिला अध्ययन के नेताओं में से एक थी। उन्हें प्रोफेसर, शोधकर्ता, शिक्षाविद, राजनीतिक कार्यकर्ता एवं सामाजिक कर्ता के रूप में इनके योगदानों को देखा जाता है। इनके सहयोगी इन्हें नीरा बेन के नाम से भी पुकारते थे। तो ए, ए आर देसाई जी की पत्नी थी। उन्होंने 1974 में महिला अध्ययन के लिए पहला अनुसंधान केंद्र और ग्रामीण विकास केंद्र की स्थापना की। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनके बारे में कि neera Desai जी थी जो कि महिला अध्ययन के लिए पहला अनुसंधान केंद्र और सामाजिक ग्रामीण विकास केंद्र की स्थापना की है। neera Desai का जन्म 1925 में एक गुजराती परिवार में हुआ था जो भारतीय स्वतंत्र आंदोलन में शामिल था और उसका समर्थन करता था। वे अपने स्कूल के दौरान इंदिरा गांधी द्वारा स्थापित वानर सेना या मंकी ब्रिगेड का हिस्सा बन गई और 1942 में एल्फिंस्टन कॉलेज में शामिल हुई। लेकिन महात्मा गांधी की दीक्षा का बाद दीक्षा जो है कि दीक्षा से प्रभावित होकर उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए जल्द ही औपचारिक शिक्षा को छोड़ दिया। तो जब महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन चालू किया था तो उस समय इन्होंने जो है अपनी शिक्षा छोड़कर उसमें अपना योगदान दिया था। तो दूसरा पॉइंट जो है इम्पोर्टेंट पूछा जा सकता है कि इन्होंने इन वानर सेना ब्रिगेड में हिस्सा के मतलब किस सेना की ब्रिगेड से वह संबंधित हैं, तो वह इंदिरा गांधी द्वारा स्थापित वानर सेना या मंकी ब्रिगेड से संबंधित है। 1947 में उनकी शादी समाजशास्त्री अक्षय रमनलाल देसाई या ए आर देसाई के साथ हुई थी। भारतीय स्वतंत्रता के बाद देसाई ने अपने स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी की। उनकी एमए की थीसिस जो थी आधुनिक भारत में महिलाओं पर केंद्रित थी, जो कि भक्ति आंदोलन से लेकर महिलाओं का विश्लेषण तक जुड़ा हुआ था, जिसे उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित किया गया था। देसाई जी का निधन जो है 25 जून 2009 में मुंबई में हुआ था। तो यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट थी। ये नारीवादी थी, इन्होंने नारियों के ऊपर अपना जो है लेख और अध्ययन प्रारंभ किया था। इनकी जो थीसिस का विषय था वो भारत में महिलाओं की भक्ति आंदोलन में क्या जो भूमिका या योगदान थी उस पर केंद्रित रहा है। The impact of British rule on the women of India. तो जब ब्रिटिश रूल था उस समय भारत की महिलाओं की क्या प्रभाव थे उसके बारे में इन्होंने लिखते हुए कहा कि देसाई जो है एक पेशेवर कार्य जो है लिंग अध्ययन में सुधार लाने के लिए नीतिगत सिफारिशों के माध्यम से अकादमिक जीवन के व्यवहारिक अनुभव लाने और नागरिक समाज के शैक्षणिक पाठ्यक्रम के संबंधों को समझाने पर प्रचारित करने पर केंद्रित किया है। तो उन्होंने the impact of British rule of the women of India नामक एक लेख लिखा था जो इनके लिंग अध्ययन पर आधारित था, खास करके महिलाओं के लिए वो आधारित था। किस तरह महिलाओं की स्थिति में सुधार या जीवन में उनका क्या प्रभाव देखने को मिलता है उसमें, जैसे ब्रिटिश रूल के कारण ही महिलाओं में बाल विवाह, सती प्रथा जैसे समाज में कई कुप्रथाएं थी जिनका समाप्ति हुआ था, तो उसकी भी चर्चा ये करती हैं। देसाई का जो पेशेवर कार्य जेंडर अध्ययन था, अर्थात महिलाओं पर अध्ययन था, उनके लिए क्या-क्या नीतियाँ बनाई गई, व्यवहारिक जीवन, नागरिक जीवन और शैक्षणिक पाठ्यक्रम के संबंध को समझने के लिए उन्होंने जो है कार्य किया है। करियर के दौरान उन्होंने कई पदों पर उन्हें जो है नियुक्तियाँ मिली हैं, जो उनमें से प्रमुख है। उन्नीस सौ चौवन में एस एन डी टी में उन्होंने उन्हें शामिल किया गया। उन्नीस सौ पैंसठ में समाजशास्त्र में पी एच डी इन्होंने पूरी की। उन्नीस सौ बहत्तर में भारत में महिलाओं की स्थिति पर समिति के सामाजिक कार्य बल के सदस्य के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया। उसके बाद 1975 में महिला अध्ययन के लिए अनुसंधान इकाई की स्थापना इन्होंने की है। उन्नीस सौ बयासी में भारतीय महिला अध्ययन संघ आई ए डब्ल्यू एस के संस्थापक के सदस्यों में से एक रही हैं। 1927 में स्वरोजगार महिलाओं और अनौपचारिक क्षेत्र की महिलाओं पर राष्ट्रीय आयोग की सदस्य भी रही हैं। अर्थात इन्होंने उसके बाद स्पायरो स्पायरो अर्थात महिलाओं पर शोध कार्य के लिए ध्वनि और चित्र अभिलेखागार के संस्थापक सदस्यों में से एक रही हैं। तो इन्होंने तमाम महिलाओं पर समितियां जो थीं उनसे संबंधित Related कार्य करने वाले आयोग जो थे उनकी सदस्य ये रही हैं। तो इसमें से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भाग है जो पूछा जाता है कि महिला अध्ययन के लिए अनुसंधान इकाई की स्थापना 1975 में इन्होंने किया है और I A W S भारतीय महिला अध्ययन संघ की जो है सदस्य के रूप में कार्य किया है, इसमें पूछा जा सकता है। उसके अलावा स्पैरो के रूप में जो है इनके सदस्यों के रूप में भी पूछा जा सकता है कि स्पैरो की निम्नलिखित में से कौन सी महिला नारीवादी जो थी सदस्य रही है। आगे neera Desai ने अंग्रेजी और गुजराती दोनों भाषाओं में लिखा है। उनके द्वारा लिखी गई प्रमुख पुस्तक इस प्रकार है: वीमेन्स इन, इन मॉडर्न इंडिया उन्नीस सौ सत्तावन, making of feminist Indian journal of gender studies two उन्नीस सौ पंचानवे, वीमेन्स एंड the Bhakti movement. तो इनकी जो तीन प्रमुख पुस्तकें रही हैं उनमें वीमेन, वीमेन्स इन मॉडर्न इंडिया उन्नीस सौ सत्तावन, the making of feminist Indian journal of gender studies उन्नीस सौ पंचानवे तो और women's and the Bhakti movement. तो ये जो है तीन पुस्तक हैं जो कि पूछी जाती है। महिलाओं की स्वतंत्रता, समानता और शिक्षा के लिए नीरा बेन देसाई जीवन भर कार्य करती रही। 1970 से पहले महिलाओं की समस्याओं पर लिखा इन्होंने और उस दिशा में काम करने से प्रमुख रही हैं। सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में वह मानव अधिकारों की सुरक्षा के लिए लड़ती रही हैं। तो इनका जो है मुख्य फोकस या केंद्रीय विषय था महिलाओं की समस्या के रूप में, महिलाओं को समाज में क्या-क्या समस्याएं का सामना कर रहा उस समय 1970 के पहले के दशक में क्या-क्या करना पड़ता था, उनके लिए मानव अधिकारों की बात वे करती हैं। इनके अलावा जो है इन्होंने नर्मदा बचाओ आंदोलन, काश्तकारी संगठन, इन दोनों पे भी अपना योगदान दिया है। बारहवीं सदी के भक्ति आंदोलन और उन्नीसवीं सदी के सामाजिक सुधार आंदोलनों पर उनके शोध ने कई युवा विद्वानों को उनके लेखन, बहस, कविता, प्रतीकवाद, विभिन्न कला के रूपों के मुक्तिदायक पहलुओं की जांच करने के लिए प्रेरित किया है। देसाई ने उन्नीस सौ चौहत्तर की टुवर्ड्स उन्नीस सौ चौहत्तर की टुवर्ड्स इक्वलिटी रिपोर्ट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है तथा 1988 की श्रम शक्ति रिपोर्ट और महिलाओं के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका यह देती रही हैं। 1988 में मैत्रेयी कृष्णराज के साथ उन्होंने एक पुस्तक लिखी, तो यह भी पुस्तक महत्वपूर्ण हो जाती है, women's and society in India का सहलेखन भी इन्होंने किया है। आगे पुस्तक वीमेन्स इन इंडिया सोसाइटी में जो प्रकाशित करने के लिए इन्होंने ठक्कर बप-, उषा ठक्कर के साथ जो है सहयोग किया है।
इन्होंने अपना जो सहयोग एक अगली पुस्तक वीमेन्स इन इंडियन सोसाइटी में भी जो है प्रदान किया संपादन में, और यह पुस्तक महिला सशक्तिकरण वर्ष 2001 में प्रकाशित किया गया था। तो यह भी प्रश्न पूछा जाता है किस वर्ष को महिला सशक्तिकरण के वर्ष के रूप में जाना जाता है, तो वह 2001 में। तो इस समय जो है तमाम तरह की महिलाओं की जो है लेखों का जो है प्रकाशन किया गया था, अर्थात उनके कार्यों को सराहा गया था, उसमें इनका भी यह कार्य जो है प्रमुख रूप से था। 1990 के दशक के दौरान उन्होंने अनुसंधान की गुणात्मक पद्धति का प्रयोग किया और पश्चिमी भारत के 100 नारीवादियों की प्रोफाइल तैयार करने का कार्य उठाया। इस कार्य को पूरा करने में उन्होंने सत्रह साल लगाए। परिणाम स्वरूप feminism as experiment thoughts and narratives के रूप में 2007 में और sound and picture I archives for research on human sparrow द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो इन्होंने एक पूरा ही पूरा जो है अपना प्रोफाइल तैयार किया, जो भी नारीवादी थी उनमें से पश्चिम भारत के 100 नारीवादियों की प्रोफाइल उनके लेखों को बनाया। उसके बाद इसे कार्य करने में इनको 17 साल लगे और इसको इन्होंने प्रकाशित करने के लिए feminist as experience thought and narrative, अर्थात महिला नारीवादियों की क्या विचार हैं, उनकी क्या धारणाएं हैं, उस रूप में 2007 में प्रकाशित हुई। और यह प्रकाशन जो हुआ वह sound and picture icons for the research as human sparrow द्वारा प्रकाशित किया गया था। अंग्रेजी और गुजराती में उनका शोध और लेखन लिंग और शक्ति से संबंधित मुद्दों से लिंग और शक्ति से संबंधित मुद्दों के प्रति गहरी चिंता और नारीवादी विचारा विचारधारा की सामाजिक संरचनाओं को समझने के प्रयास को दर्शाता है। तो इनके जितने भी लेख रहे हैं वो खास करके महिलाओं से संबंधित रहे, अर्थात जेंडर की लेख कि उनके पास क्या शक्तियां हैं, उनके क्या अधिकार हैं, उनसे संबंधित, उनकी समस्याओं से संबंधित रहे हैं। इनका मानना था कि प्रभावी महिला आंदोलनों के लिए हमें मजबूत विश्लेषणात्मक कौशल की आवश्यकता है, है और हमें इस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। महिला अध्ययन के प्रति ऊर्जा, महिलाओं की संवेदनशीलता के साथ साथ महिलाओं के ज्ञान का निर्माण करना, संवेदनाएं, महिलाओं का दृष्टिकोण के लिए हमें पांच हथियारों की आवश्यकता है। इन्होंने कहा कि हमें प्रभावी महिला आंदोलनों के लिए सबसे पहले पांच ऐसे हथियारों की आवश्यकता है ताकि उनके पास नॉलेज, संवेदनशीलता अर्थात ज्ञान को निर्माण करने की क्षमता, महिलाओं का दृष्टिकोण आदि का विकास किया जा सके। वह पंच महाभूत जो है वह पहला कि महिलाओं को शिक्षा के ऊपर कार्य किया जाना चाहिए, उन्हें प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए, दस्तावेजीकरण किया जाना चाहिए उनका, उसके बाद उन्हें अनुसंधान और कार्यवाही में अपने योगदान प्रदान करना चाहिए।
तो यह भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट था कि इन्होंने जो है पंच महाभूतों की बात की है, तो यह भी पूछा जाता है या पूछा जा सकता है कि किसने पंच महाभूतों की चर्चा की है, नीराबेन देसाई ने किया है। इनके अलावा यह भी प्रश्न इस पे पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से neera Desai द्वारा दिया गया कौन सा पंच महाभूत में शामिल है या नहीं है, तो इस तरह की जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए इसको याद करना जरूरी है। शिक्षण, प्रशिक्षण, दस्तावेजीकरण, अनुसंधान और कार्यवाही जो है इन्होंने पंच महाभूत बताए हैं। अगला है, युवा महिला कार्यकर्ताओं और शोधकर्ताओं ने उन्हें महिला अध्ययन की जननी का नाम दिया है, क्योंकि वह अपनी बुद्धिमत्ता, जानकारी, सलाह और विशाल अनुभव के साथ महिलाओं की चार पीढ़ियों को हमेशा उपलब्ध रही हैं, अर्थात नॉलेज प्रदान किया है। कल्पना कन्नावीरन ने उनके संदर्भ में लिखा है कि नीरा बेन के निधन से हमने महिला आंदोलन और महिला अध्ययन में एक गुरु को खो दिया है। तो उन्होंने बहुत मतलब अपने पूरे जीवन काल में उन्होंने महिलाओं से संबंधित समस्याओं और जेंडर लिंग, उनकी शक्ति, उनके विचारों, व्यवहारों और उनके अधिकारों, उनके सम्मान के लिए लड़ती रही हैं और उन्हीं पर उनके लेख आधारित रहे हैं। उन्होंने एक आधार प्रदान किया आगे वाली महिला नारीवादियों के लिए, ताकि महिलाओं के ऊपर अध्ययन किया जा सके। इनकी प्रमुख पुस्तकें रही हैं वीमेन्स इन india society, तो वीमेन्स इन इंडियन सोसाइटी 2001 में, women's and the society in India, तो यह उषा ठक्कर के साथ इन्होंने इसका संपादन किया था। और इनका women's and society in India जो पुस्तक था वह मैत्रेयी, मैत्रेयी कृष्णराज के साथ आई थी। इनके अलावा the a decade of women's movement in India 1988 में प्रकाशित पुस्तक यह भी रही है। इसके अलावा Indian women's change challenge and challenge in the international decade 1975 से 1985 के दशक में महिलाओं में क्या परिवर्तन आए हैं उसकी इन्होंने एक पुस्तक में लिखा हुआ है, उसके क्या प्रभाव हैं, क्या समस्याएँ हैं, क्या चैलेंजेस हैं, इन सब की चर्चा इस पुस्तक में इन्होंने की है, जो कि 1985 में प्रकाशित हुई है। अगली थिंकर हैं sharmila rege। तो sharmila rege एक दलितवादी महिला, दलित महिलावादी नारीवादी कहलाती हैं। तो आइए देखते हैं। रेगे भारतीय समाजशास्त्री, नारीवादी विद्वान हैं और writing caste and writing gender की लेखिका हैं। तो writing caste and writing gender जो है इनकी बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक रही है, जो कि बार-बार एग्जामों में भी पूछा जाता है।
इन्होंने पुणे विश्वविद्यालय में ज्योति सावित्रीबाई फुले महिला में अध्ययन केंद्र, लिंग अध्ययन विभाग का जो है नेतृत्व किया है, जिस पद पर वह उन्नीस सौ इक्यानवे से कार्यरत थी। उन्हें मद्रास इंस्टीट्यूट में विकास अध्ययन में विशिष्ट योगदान के लिए मैल्कम आदिएशिया पुरस्कार भी दिया गया है। तो sharmila rege का जन्म जो है सात अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ में पुणे, महाराष्ट्र में हुआ था। इनकी मृत्यु जो है तेरह जुलाई दो हज़ार तेरह पुणे के कैंसर के कारण हो गई थी, तेरह जुलाई दो हज़ार तेरह में। रेगे भारत में अग्रणी नारीवादी विद्वानों में से एक रही हैं, जिनका परिप्रेक्ष्य जो है वह दलितवादी दृष्टिकोण परिप्रेक्ष्य था। भारत में वर्ग, जाति, धर्म और कामुकता के सवालों पर नारीवादी बहस को महत्वपूर्ण योगदान इनका रहा है। शिक्षा जगत के भीतर दलित छात्रों के अधिकारों के लिए लड़ने के लिए रेगे का काम भारत में महत्वपूर्ण शैक्षिक सुधार के प्रति उनकी प्रतिबद्धता का प्रमाण रहा है। एक लेख में उन्हें फूले अंबेडकरवादी नारीवाद बिल्डर के साथ के रूप में वर्णित किया गया है, जिन्होंने नारीवादी विमर्श, जात की संरचनात्मक हिंसा, कामुकता और श्रम के साथ इसके संबंधों की व्याख्या इन्होंने की है। तो sharmila rege जो थी वह भीमराव अंबेडकर से बहुत ज़्यादा प्रभावित थी, ज्योतिबा फूले से भी बहुत ज़्यादा प्रभावित थी। तो ज्योतिबा फूले और भीमराव अंबेडकर इन्होंने जो है दलितों के लिए बहुत कार्य किया है, उनके उत्थान के लिए, उनके शिक्षा जगत में बहुत कार्य किया है। यहाँ तक कि फूले ने महिलाओं की शिक्षा में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। उनसे ही प्रभावित होकर इन्होंने दलितवादी दृष्टिकोण को अपनाया है और दलित छात्रों के अधिकारों और शिक्षा के लिए इन्होंने कई अथक आंदोलन और प्रयास किए हैं। इन्होंने नारीवादी विमर्श में जात की संरचनात्मक हिंसा, कि किस तरह नारियों पर जातिगत संरचना में हिंसा की जाती है, कामुकता और श्रम के साथ उनके संबंधों की व्याख्या की है कि कामुकता के साथ, कामुकता की दृष्टि से उनको कैसे देखा जाता है, श्रम के लिए उनका उपयोग कैसे किया जाता है, तो इस सब की बात करती है। भारत में महिलाओं के सवाल को लेकर उनकी चिंताएं इतिहास लेखन, दलित आवाज़ों और दृष्टिकोणों के प्रति हिंदू राष्ट्र के अध्ययन अंध धब्बों को उदाहरण या उजागर करती हैं। तो इनका जो लेखन था, इतिहास लेखन था, इतिहास में दलितों को किस तरह से कुचला या दबाया जाता था, उस दृष्टिकोण के प्रति किस तरह से हिंदू राष्ट्र जो है की कुरीतियों कुरीतियाँ थी उनको उजागर करने का इन्होंने प्रयास किया है, जिन्हें अक्सर भारत में इतिहास के राजनीति परिवेश से उपस्थित किया गया था। अर्थात किस तरह से दलितों को राजनीति से दूर रखा गया, उसकी चर्चा इन्होंने की है इतिहास में।
आधुनिक राष्ट्र राज्य को आकार देने में बी आर अंबेडकर के केंद्रीय भूमिका को फिर से स्थापित करने पर उनके जोर ने यह सुनिश्चित किया कि हाशिए में आने वाली आवाज़ अदृश्य न रहे। सार्वजनिक बहस में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा और संवाद के लिए जगह खुली खुलती है, जो कि तेजी से बयानबाजी से भड़क रही है। तो इन्होंने फिर से जिस तरह अंबेडकरों ने दलितों के लिए राजनीतिक आदि अधिकारों की मांग की और वह फिर से सो न जाए, इसलिए इन्होंने बार बार हाशिए या एक किनारे पर न कर दिया जाए, उसके लिए इन्होंने फिर से आवाज़ उठाने का जो है कार्य किया है। आर्थिक विकास और वैश्वीकरण की चर्चा करते हुए इनकी अंतिम पुस्तक against the madness of Manu में इन्होंने ब्राह्मणवादी पितृसत्ता के खिलाफ अपनी विचार या लड़ाई का आह्वान करके महिला आंदोलनों में अंबेडकर की भूमिका को केंद्रीकृत केंद्रीकृत करने की कोशिश की और बताया कैसे जाति व्यवस्था में महिलाओं के खिलाफ वर्गीकृत हिंसा को जन्म देती है। तो इन्होंने against the madness of Manu, तो मनु जो पुस्तक है उसकी इन्होंने आलोचना की है कि उसमें किस तरह से पितृसत्तात्मक या ब्राह्मणवादी पितृसत्ता हावी या प्रभुत्व रहा है और जाति व्यवस्थाओं के माध्यम से किस तरह से दबे और कुचले लोगों के ऊपर या महिलाओं के खिलाफ किस तरह से हिंसा की जाती थी, उसकी इन्होंने चर्चा की है। वैकल्पिक इतिहास लेखन पर उनके विशेष ध्यान ने ज्ञान और साहित्य अभ्यास की स्थानीय और मौखिक परंपराओं को राष्ट्रीय स्मृति के अभिलेखागार बनाने के लिए अनुवाद परियोजना को माध्यम से जनता के ध्यान में लाकर नया जीवन दिया है। जिन्होंने जो इतिहास को एक विकल्प के आधार पर संस्कृति अभ्यास, स्थानिक मौखिक परंपराओं आदि की राष्ट्रीय स्मृति को अभिलेखागार अर्थात एक अभिलेख के माध्यम से और परियोजनाओं के माध्यम से प्रस्तुत करने का जो है इन्होंने प्रयास किया है, जिससे जनता जो है जागरूक हो सके और जनता के जीवन में जो है नया जीवन जो है इन्हें दिया जा सके। 2002 में इन्होंने महिला अध्ययन विभाग में बच्चों के लिए एक डे केयर सेंटर की स्थापना की है। तो उन्होंने अध्ययन विभाग में बच्चों के लिए महिला अध्ययन जो स्टडी स्थापना हुई थी उसमें इन्होंने डे केयर ऑफ सेंटर की स्थापना की है, ताकि बच्चे भी, जिन महिलाओं के पास बच्चे हों, वह आकर अपना कार्य और उनका अनुपालन भी कर सकें। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, sharmila rege ने पितृसत्ता कही जा रही उनको जाति के साथ जोड़कर देखा है, कैसे पितृसत्ता और जाति मिलकर शोषण का रूप तैयार करते हैं। तो sharmila rege ने जो अपने पितृसत्ता की आलोचना की है उसमें इन्होंने देखा किस तरह जाति व्यवस्था और पितृसत्तात्मक व्यवस्था को एक साथ जोड़कर महिलाओं पे हिंसा को जो है लीगल बनाने का कार्य किया था या महिलाओं का शोषण करने का कार्य किया था। इस रिसर्च पर किया कि जिसने भारतीय समाजशास्त्र और महिला अध्ययन में नई दिशा प्रदान की। तो इनका जो यह रिसर्च था, शोषण और पितृसत्ता को जोड़कर देखना, तो यह एक महिला अध्ययन को नई दिशा प्रदान करती है। भीमन स्टडीज़ में अपने दलित फेमिनिस्ट स्टैंड पॉइंट में वह अपने विचार स्पष्ट रूप से व्यक्त करती हैं और एकेडमिया में नए शब्दों का उद्भव उन्होंने किया है। दलितवादी परिप्रेक्ष्य के केंद्र को रखते हुए इन्होंने अपनी बात की है। तो यह दलितवादी या उपाश्रित परिप्रेक्ष्य से संबंधित रही हैं। और अपनी बात कहते हुए इन्होंने बताया कि विवाह व्यवस्था ने हम दहेज जैसी प्रथा से वाकिफ वाकिफ हैं। sharmila rege ने इसका मूल्यांकन करते हुए अपनी दलित फेमिनिस्ट स्टैंड पॉइंट में लिखती हैं कि दहेज के खिलाफ अभियान पर विचार करें। तो इन्होंने कहा कि विवाह जैसी व्यवस्था में एक दहेज प्रथा या कुप्रथा देखी जाती है। उसके लिए उन्होंने अपनी जो है दलित फेमिनिस्ट स्टैंड पॉइंट में लेख लिखा है कि हमें उसके खिलाफ अभियान चलाकर विचार करना चाहिए। जबकि वामपंथी महिला संगठनों ने दहेज को भारत में पूंजीवाद के विकास के तरीकों में देखा है। स्वायत्त महिला समूहों, परिवार के भीतर पितृसत्तात्मक शक्ति, हिंसा पर ध्यान केंद्रित किया है। इन्होंने देखा कि जो वामपंथी महिला संगठन थे उन्होंने दहेज को भारत में पूंजीवादी विकास के तरीकों से जोड़कर देखा है और स्वायत्त महिला समूह जो थी वह परिवार के भीतर जो पितृसत्तात्मक शक्ति और हिंसा थी उस पर इन्होंने ध्यान केंद्रित किया है। दहेज की वर्तमान प्रथाओं को ब्राह्मणीकरण की प्रक्रियाओं और विवाह प्रथाओं को पर उनके प्रभाव के संदर्भ में देखा जा सक जाना चाहिए। तो इन्होंने अपनी जो लेख थी उसमें इन्होंने अध्ययन करके देखा कि ब्राह्मणीकरण पितृसत्ता समाज है जो नियम को बनाता है और उसी के आधार पर जो है समाज कार्य कर रहा है। तो उन्होंने कहा इसे हमें देखने के लिए अलग परिप्रेक्ष्य को देखना चाहिए। जैसे ब्राह्मणवादी आदर्श जो हैं उन्होंने दहेज को बढ़ावा दिया है और उन्होंने इसके साथ जोड़कर देखा है। इनका ब्राह्मणवादी आदर्शों ने दहेज विवाह को प्राथमिकता दी है और यह अच्छी तरह से प्रलेखित है कि इन्होंने कहा कि ब्राह्मणवादी आदर्श ही है जो कि दहेज को बढ़ावा देते हैं और यह लिखा हुआ भी है। वास्तव में ब्रह्म विवाह की वैधता की औपनिवेश स्थापना थी। तो अपने विवाह के आठ प्रकार थे, जिसमें ब्रह्म विवाह में क्या होता था कि जो पिता होता था वह ब्राह्मण को कई वस्तुएँ देकर अपनी पुत्री का विवाह करता था। तो यह जो है कहें वहीं से जो है दहेज प्रथा की शुरुआत हुई है। ब्राह्मणवादी जातियों के अन्य रूपों के विवाह के ब्रह्म विवाह को अपनाया गया है। इस तरह से दहेज को एक आवश्यक अनुष्ठान के रूप में स्थापित कर दिया गया। इसके अलावा अंतर विवाह का सिद्धांत और अंतरजातीय गठबंधनों के खिलाफ सामूहिक हिंसा के माध्यम से इसकी जबरदस्ती और हिंसक निरंतरता जारी रखी है, जो दहेज के विश्लेषण के लिए महत्वपूर्ण है।
इन्होंने कहा कि इस, इसकी निरंतरता बनाए रखने के लिए दहेज प्रथा की इन्होंने अंतर्विवाह सिद्धांत और अपनी ही जाति में विवाह के सिद्धांत को बनाए रखा है, जिससे यह लगातार चलती रहे। किसी तरह भारत का नारीवाद सभी वर्ग, जाति, धर्म से आती महिलाओं को एक ही खांचे में रखता है, जिसमें वह महिलाओं को अपनी विशेष धर्म या जाति की वजह से शोषण का सामना करनी करती हैं। इन्होंने कहा कि किस तरह से भारत का नारीवाद सभी वर्ग की जाति, धर्म आदि की मतलब महिला, सभी महिलाओं को एक ही खांचे में रखकर कहा कि उनके शोषण का प्रमुख आधार जो है वह धर्म या जाति है। उनके शोषण की दरकिनार कर दिया जाता है और इसे पूरी स्थिति को sharmila rege लिखती है। अर्थात कहा कि पहले के जो विचारक थे उन्होंने जाति और धर्म के आधार पर जो महिलाओं का शोषण किया जा रहा है उसको एक तरह से नज़रअंदाज कर दिया है। आगे चलकर इस पर sharmila rege जो है कार्य करती हैं। चूँकि 1970 के दशक में कई मुखर नारीवादी श्वेत मध्यम वर्ग विश्वविद्यालय शिक्षित थी, इसलिए यह उनका अनुभव था कि महिला अनुभव के रूप में सार्वभौमिक बनाया जाए। तो उस 1970 के दशक में श्वेत नारीवादी अर्थात पश्चिमी देशों की जो नारीवादी थी उसमें कई मध्यम वर्ग की थी और विश्वविद्यालय से शिक्षित हुई लोग थी। उनके अनुभव के आधार पर इन्होंने महिला अनुभव के रूप में सार्वभौमिक बनाने का जो है प्रयास किया है। इस प्रकार सभी महिलाएँ जो है निगर हैं और सभी महिलाएँ दलित हैं। इन्होंने सभी महिलाओं के ऊपर अत्याचार की चर्चा की है। तो कहा है कि महिलाओं की स्थिति दलितों की स्थिति से बहुत ज़्यादा अलग नहीं रही है, तो वह लगभग एक समान है। व्यापक बयान दिए गए। इस प्रकार महिलाओं के मुद्दों के प्रति वामपंथियों की द्वैतता का विरोध इस दावे से किया गया कि महिलाएँ अनिवार्य रूप से अन्य महिलाओं से जुड़ी हैं। ज्ञान का व्यक्तिपरक अनुभव नारीवाद के सार्वभौमिक सिद्धांत का आधार बन गया। तो इसको आधार बनाकर इन्होंने अपने नए ज्ञान के व्यक्तिपरक अनुभव को जो है नारीत्व के सार्वभौमिक सिद्धांत के रूप में चर्चा की है। इस प्रकार अनुभव व्यक्तिगत राजनीति का आधार बन गया और साथ ही उत्पीड़न को परिभाषित करने के लिए एकमात्र विश्वसनीय पद्धति उपकरण देखा गया। इस तरह की स्थिति के रूप में दलित महिलाओं की अनुभवों को पूरी तरह से अदृश्यता थी या केवल उनका एक प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व था। इस प्रकार दलित स्त्रीत्व का पुरुषीकरण और नारीत्व का सर्वणी सवर्णीकरण हुआ, जिससे दलित नारीत्व का बहिष्कार हुआ। तो उन्होंने बताया कि किस तरह से एक पद्धति का विकास किया गया जिसमें दलित महिलाओं को तो एकदम से दरकिनार कर दिया गया और जो अन्य महिलाएँ हैं उनका सर्वी सवर्णीकरण हुआ, अर्थात उन्हों, उनको भी दबाया गया, जिससे दलित नारीवादी नारीत्व का एकदम से बहिष्कार हुआ है। sharmila rege जो है मलकांड मलकाल अधिशेषिया पुरस्कार, sharmila rege को मलकाल अधिशेषिया पुरस्कार से 2006 में institute of development studies Madras में बेहतरीन काम करने के लिए जो है सम्मानित किया गया था। वे भीमराव अंबेडकर के शब्दों से प्रभावित थी। आपको मेरी आखिरी सलाह है कि शिक्षित आंदोलन और संगठित होइए, खुद पर विश्वास रखें और हमारे पक्ष में न्याय साथ होगा। तो जिस तरह से अंबेडकर का मानना है कि आपको शिक्षित होना चाहिए, शिक्षित होने के साथ साथ आपको शिक्षित होने के साथ अपने अधिकारों के लिए आंदोलन करना चाहिए और संगठित होकर, मतलब एक साथ होकर आंदोलन करना चाहिए और खुद आंदोलन करके यह विश्वास रखना चाहिए कि आपको अपने अधिकारों की जो है प्राप्ति होगी, अर्थात न्याय आपके पक्ष में होगा। इससे काफ़ी ज़्यादा यह प्रभावित रही हैं। अगली इनकर इनकी पुस्तक जो है प्रमुख, तो writing caste writing gender reading Dalit womens testimonies 2006 में जो है प्रकाशित हुई है। Against the madness of Manu, B R Ambedkar is writing a Brahminical patriarchy, अर्थात ब्राह्मणवादी प्रतिसत्तात्मक में अंबेडकर के विचार मनु के खिलाफ क्या थे उसकी इन्होंने चर्चा की। अर्थात मनु की तो एकदम आलोचना करते हैं अंबेडकर जी, तो उसकी इन्होंने अपने अध्ययन में प्रयोग किया है। इनके अलावा सोशियोलॉजी ऑफ जेंडर करके एक बुक आई है जो कि एडिटेड बुक है, जिसमें कई अन्य महिलावादी नारीवादियों का जो है लेखों का समावेशन किया गया है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।